हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरा नाम आशीष और इस सेशन में हम बात करेंगे BrahMos के उस परीक्षण के बारे में जो अपने आप में बेहद अहम है। तो BrahMos missile वैसे तो नवंबर 2006 में ही सर्विस में आ गया था, लेकिन इस बार जो परीक्षण हुआ है 30 सितंबर 2020 को, ये अपने आप में खास है क्योंकि इस बार BrahMos missile को बनाने के लिए होममेड पार्ट्स का प्रयोग किया गया है, इंडिजिनस टेक्निक का प्रयोग किया गया है। अदरवाइज कुछ पार्ट्स यहाँ रशिया से मंगवाए जाते थे, क्योंकि ये जो वेंचर है BrahMos जो है, आप देखेंगे कि किस प्रकार से इसका नामकरण हुआ है और ये भारत और रशिया का एक संयुक्त वेंचर है। सबसे पहली बात तो इसकी जो स्पीड है वो साउंड के स्पीड का लगभग 3 गुना है, ठीक है, तो इसलिए इसे 3 मैक स्पीड कहा जा सकता है। मैक जो है वो साउंड को मापने की एक इकाई है। इसे supersonic cruise missile की कैटेगरी में रखा जाता है। supersonic से ऊपर हाइपरसोनिक भी होता है और हाइपरसोनिक में स्पीड जो है वो 3 के स्थान पे 5 मैक हो जाती है, मीन साउंड की स्पीड की 5 गुना हो जाती है। सबसे पहले आप ये देख रहे हैं कि ये जो एक तस्वीर आपको नजर आ रही है ये 30 सितंबर 2020 का ओरिजिनल दृश्य है जब इसका परीक्षण किया गया था। तो थोड़ा सा जानकारी हम ले लेते हैं BrahMos missile के बारे में, उसके बाद हर एक उस बिंदु की चर्चा हम करेंगे जो आपके लिए जानना बेहद अहम है। प्लेस ऑफ ओरिजिन इंडिया और रशिया, क्योंकि दोनों का यह संयुक्त वेंचर है। सर्विस में यह आ गया था नवंबर 2006 में। इसका इस्तेमाल भारत के सेना के तीनों अंगों के द्वारा इसका इस्तेमाल होता है। Indian army, Indian navy, Indian air force, तीनों के द्वारा इसका इस्तेमाल हो सकता है। मैन्युफैक्चरर जो हैं, कौन इसको बनाता है, तो आप देख सकते हैं डीआरडीओ है, रशिया का एनपीओ, माशिनस्त्रोयेनिया, ये इनके द्वारा इसको मैन्युफैक्चर किया जाता है। इसकी जो यूनिट कॉस्ट है वो इतने मिलियन यूएस डॉलर इसकी यूनिट कॉस्ट है। इसके वेरिएंट्स की अगर बात करें तो आप देखिए यहाँ इसको लॉन्च करने के लिए लॉन्च पैड जो है वो शिप से भी लॉन्च कर सकते हैं, सरफेस से भी लॉन्च किया जा सकता है, सबमरीन से लॉन्च कर सकते हैं, हवा से भी इसको लॉन्च किया जा सकता है। खास बात इसकी ये है, ठीक है। बात करें थोड़ा सा कि किस, किस तरह की मिसाइल, अगर इससे संबंधित कोई क्वेश्चन आएगा तो इस प्रकार से आ सकता है कि medium range ramjet supersonic cruise missile है। क्रूज मिसाइल उस मिसाइल को कहा जाता है जो गाइडेड मिसाइल होती है, एक गाइड करके सही एक दिशा में जहां भी आप दागना चाहते हैं वहां उसको तैनात किया जा सकता है, ठीक है। इसको वैसे आप देखें कि पहले तैनात इसको डिप्लॉय किया जा चुका है लद्दाख में और अरुणाचल प्रदेश के पास भी इसको डिप्लॉय कर सकते किया जा चुका है, ताकि चाइना के नापाक मंसूबे कभी कामयाब ना हो पाए। वहाँ पर इसको डिप्लॉय पहले से ही किया जा चुका है। और भारत के पास BrahMos के अलावा आकाश और निर्भय जैसी मिसाइल भी हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो ये देखो दे रखा है आपको कि ये जो है वो लॉन्च कर सकते हैं सबमरीन से, शिप से, एयरक्राफ्ट से और लैंड से, सभी जगह से हम चर्चा कर चुके हैं। ये सबसे तेज supersonic cruise missile है वर्ल्ड की, सबसे बड़ी बात, सबसे तेज supersonic cruise missile है पूरे विश्व में। ये एक जॉइंट वेंचर है जो रशिया का जो एनपीओ माशिनस्त्रोयेनिया और भारत का जो डीआरडीओ है इसके द्वारा मैन्युफैक्चर होता है।
और सबसे एक खास बात कि इसका नाम BrahMos क्यों पड़ा वो आप देखेंगे यहाँ पे कि दो नदियों के नाम पर इसका नाम पड़ा है। भारत की नदी ब्रह्मपुत्रा का बी आर ए एच यहाँ लिया गया है और जो रशिया है उसकी नदी है मॉस्क मॉस्कोवा, मॉस्कोवा का एम ओ एस लिया गया है। इस प्रकार से ये नाम पड़ा है BrahMos. इसीलिए आप देखेंगे जहां कहीं भी लिखा रहेगा वो बी आर ए एच फिर एम ओ एस, ये एम कैपिटल में आएगा, ये नदी का नाम है। ठीक है, तो BrahMos दो नदियों के नाम पर इसका नामकरण हुआ था। तो भारत ने सक्सेसफुली यहाँ पे टेस्ट फायर किया है और इसकी जो मारक क्षमता है वो 400 किलोमीटर तक ये स्ट्राइक कर सकता है। supersonic cruise missile की कैटेगरी है, इस प्रकार से नजर आता है। थोड़ा सा और जान लीजिए कि 400 किलोमीटर दूर ये पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ में, बिल्कुल सटीक एक्यूरेसी के साथ में मार्क की जा सकती है इस मिसाइल के द्वारा। और ये तीसरा टेस्ट था एक्सटेंडेड रेंज का। इससे पहले 290 किलोमीटर की रेंज तक मार कर सकते थे BrahMos missile से, लेकिन इस बार 400 किलोमीटर तक मार्क की जा सकती है। थोड़ा एक्सटेंडेड ये रेंज है। Land attack BrahMos cruise missile which has an indigenous airframe. सबसे बड़ी खास बात, जैसे कि मैंने कहा कि ये हमारे लिए गर्व की बात है कि देशी टेक्निक का प्रयोग किया है, एयरफ्रेम, बूस्टर और बहुत सारे और सब सिस्टम्स हैं जो भारत ने खुद के द्वारा निर्मित किए गए हैं, इसमें काम में लिए हैं। अगर बात करें कि ये सतह से सतह पर मार करने वाले supersonic cruise missile है, तो ये भी प्रश्न बनता है, सरफेस टू सरफेस मार करने वाली कौन सी मिसाइल है, तो ऑप्शन दे दिए जाएंगे आपको। तो ये BrahMos जो है वो surface to surface supersonic cruise missile है और इंडिजिनस बूस्टर और एयरफ्रेम सेक्शन का इसका प्रयोग किया गया है। कुछ यहाँ पे सब सिस्टम भी भारत के द्वारा निर्मित वो इसमें यूज किए गए हैं। इसका परीक्षण कहाँ हुआ, तो ये भी एक काम की बात यहाँ पे है। तो साढ़े दस बजे ये बालासोर एक जगह पड़ती है ओडिशा में, चांदीपुर रेंज है वैसे, है ना, तो यहाँ पे इसका परीक्षण, सफल परीक्षण किया गया बालासोर में। ये प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। राजनाथ सिंह जी ने इसके बारे में ट्वीट किया था, वो देखें आप, उसके पता लग जाएगा कि ये मेक इन इंडिया जो एक इनिशिएटिव जो प्रधानमंत्री मोदी जी हमेशा अपने भाषणों में कहते रहे हैं, उस हिसाब से कितना खास है। तो इन्होंने कहा है कि डीआरडीओ और BrahMos missile जो है उस टीम को यहाँ पे इन्होंने बधाई दी है। सक्सेसफुल फ्लाइट टेस्टिंग के लिए BrahMos जो है supersonic cruise missile, indigenous booster and airframe for designated range, इन सब का प्रयोग किया गया है। और इन्होंने कहा है कि आत्मनिर्भर भारत की हम जो बात करते हैं उसके लिए बिग बूस्ट होगा। एक और बात यहाँ पे देखें आप कि आ, ये विश्व की दूसरी, मतलब आप अगर सोचते हैं कि विश्व की भी हेल्प हम करें, मीन्स अगर भारत का ये भी सपना है कि हम हमारा निर्यात भी बढ़ाएं, तो उस हिसाब से भी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, क्योंकि भारत अपने जो फ्रेंडली नेशंस, जो भी मित्र राष्ट्र हैं, उनको भी भारत ये मिसाइल यहाँ पे सप्लाई करेगा निकट भविष्य में, ऐसी सूचनाएं भी सोर्सेज से मिली हैं। तो ये सब कुछ आपको जानना था इस सेशन में। तो यहाँ तक की बात हमने जानी है, काफ़ी सारे बिंदु जो सटीक बिंदु हैं इस टॉपिक के बारे में डिस्कस हमने किए हैं। आपके विचार सादर आमंत्रित हैं, कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर से बताएं कि कैसा आपको सेशन लगा। इसका पीडीएफ आप प्राप्त करेंगे टेलीग्राम चैनल से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू वेरी मच।